Hello guys, welcome to our channel XAAM BUDDY। मेरा नाम सत्येंद्र पाठक और आप लोग पढ़ रहे थे Physics. और Physics में पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने पढ़ा था तरंगों के बारे में, यानी ध्वनि के साथ तरंग एक साथ में जुड़ा हुआ चैप्टर है, पर हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस किया था तरंगों के बारे में, यानी कि waves के बारे में। आज का जो लेक्चर होगा वो बेसिकली sound ओरिएंटेड होगा, यानी कि हम लोग ध्वनि के बारे में ज़्यादा पढ़ेंगे। पर उसके पहले पिछले लेक्चर से जुड़े हुए कुछ सवाल हैं, कुछ क्वेश्चन हैं, न्यूमेरिकल्स हैं, तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं। हालांकि बड़े छोटे छोटे और बड़े ही सरल हैं, पर उन देख के थोड़ी सी घबराहट होती है। चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न जो आता है आपके एग्जाम में वो, वो आता है, सारे के सारे एक चीज नोट कर लीजिए, कुछ फॉर्मुलेज नोट कर लीजिए। सबसे पहली बात हम लोग जानते हैं कि velocity equal to distance upon time, यानी दूरी बटा समय को ही हम लोग चाल कहते हैं, यानी वेलोसिटी कहते हैं, वेग कहते हैं। सेकेंड आएगा आपका, देखिए एक होता है E equal to H C by lambda और E equals to होता है एच न्यू। ये दो प्रमेय थे कल, और इन दोनों के आधार पे ही एक फॉर्मूला बन के आता है कि nu equals to C by lambda. Nu और सी को छोटे exams में, यानी कि छोटे वनडे लेवल के exams में, इसको Frequency बता देते हैं, इसको वेलोसिटी बता देते हैं और इसको लैम्डा बता देते हैं। लैम्डा मतलब तरंग दैर्ध्य, वो तो था ही, ठीक है। इतनी सी बातें हैं। और यहीं से अगर आप देख देखना चाहोगे तो वेलोसिटी जो हो जाती है वो हो जाती है एफ इंटू लैम्बडा। ये चीज आप नोट कर लीजिए कि वेलोसिटी जो होगी यानी चाल जो होगी वो एफ लैम्बडा होती है। क्लियर हो गई इतनी बात? चलिए, पहला प्रश्न आपका है कि अगर t equal to zero point zero two, पहला प्रश्न है यदि t equals to zero point zero two, यानी कह रहे हैं किसी वस्तु का आवर्त यदि 0.02 सेकेंड हो, ठीक है, तो इसकी Frequency बताइए, फाइंड द Frequency। तो कल का एक फॉर्मूला आपको फिर से रिकॉल करना पड़ेगा कि F equals to one by T होता है, है ना, F equals to one by T होता है, तो हम लिख देते हैं सीधे सीधे वन अपॉन टी यानी 0.02। अच्छा, इसमें क्या करिए, ऊपर नीचे 100 से गुणा कर दीजिए। 100 से गुणा करेंगे तो आप ऊपर 100 आ जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा 2, तो यहां से आ जा रहा है 50, तो 50 और नीचे सेकंड है, 50 पर सेकंड बोल देंगे, या इसी पर सेकंड को हम बोल देते हैं 50 हर्ट्ज। ठीक है, इतनी बात समझ में आई है आप लोग को? वाई लिख के टाइप करिए। सर क्लास स्टार्ट हो गई है,
बंद कर।
जी जी स्टार्ट हो गई, बी आ रहा है। ओके, तो वाई लिख के टाइप करिए आप लोग। Everybody good afternoon. Pawan Kanaujia very good afternoon. Sudha, Archana, Sugandha, या हुसैन, अमित शाहू, रिशु कुमार, राहुल सिंह, राजू कुमार, आप सभी लोग साथ हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। <clears throat> तो सबसे पहला प्रश्न जो था बड़ा ही आसान था, यानी टी और एफ में रिलेशन आपको दिया पता है पहले से कि F equals to one upon T होता है, ठीक है। Frequency जो होती है वन अपॉन टी होती है आवर्त समय के। आप सीधा सीधा बस यही रखोगे, आपको वैल्यू मिल जाएगी। अच्छा, एक क्वेश्चन आप ही के एग्जाम में आया है, बड़ा कंफ्यूजिंग था। प्रश्न दिए थे कि यदि किसी तरंग की, यदि किसी तरंग की वेलोसिटी यानी if a velocity of a wave is 100 metre per second, 100 metre per second and frequency, frequency मतलब हो गया आवृत्ति, is 20 hertz, find time period. कह रहे हैं यदि किसी तरंग का वेग 100 मीटर पर सेकेंड है तथा उसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज है तो टाइम पीरियड फाइंड करिए। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ये चीज देख करके, अगर यही नहीं दिया होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, पर ये देने की वजह से परेशान हो जाते हैं कि ये, ये क्यों दिया हुआ है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि इसका कोई मतलब नहीं है, आपको Frequency है तो आप टी वैसे ही निकाल सकते हो। भाई टी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वन बाई एफ, बस वन अपॉन ट्वेंटी आप रखोगे, सीधे सीधे आपको आंसर मिल जाएगा। बात नहीं क्लियर हो गई, समझ में आ गया है? लगाइए इसका आंसर बताइए। Nirmal Singh, that is very nice to hear that. चलिए और आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। जी अगला प्रश्न नोट करिए आप लोग। बहुत ही गिने चुने क्वेश्चन आते हैं इसमें, और जो भी आते हैं बस आपको बता दिया हमने, बस दो फॉर्मूले पे आते हैं। एक तो वो डिस्टेंस और टाइम का जो फॉर्मूला था यानी वेलोसिटी थी, वो तो बहुत पुरानी है, यानी यांत्रिकी का पॉइंट हो गया। यहां से बस यही इतना सा आता है कि न्यू इक्वल्स टू यानी F equals to V by lambda, ठीक है, बस एक फॉर्मूला ये। और दूसरा आ जाता है T equals to one by F या F equals to one by T कह दीजिए, दोनों एक ही चीज है, ठीक है। इन्हीं दो पे आधारित आते हैं, आपको ज्यादा कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं रहती। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि किसी भी, किसी वेव की Frequency 500 हर्ट्ज है, Frequency दिए हैं 500 हर्ट्ज। आगे दिए हैं कि उसका तरंग दैर्ध्य लैम्बडा 0.4 है, तरंग दैर्ध्य लैम्बडा 0.4 मीटर है, ठीक है, लैम्बडा 0.4 मीटर है। बता रहे हैं कि 800 मीटर दूरी चलने के लिए कितना समय लगेगा, यानी 800 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो इन्हें कितना टाइम लगेगा, ठीक है। आवर्तकाल नहीं पूछ रहे, टाइम पीरियड नहीं पूछ रहे, टाइम निकालना है दूरी तय करने में। आवर्तकाल तो वो तो अलग बात हो गई, ठीक है, यानी एक साइकिल में कितना टाइम लगेगा, पर यहां पूछ रहे हैं इतनी दूरी तय करने में कितना टाइम लगेगा। तो आपको ध्यान रखना, यहां से इसको ध्यान से देखिएगा, कह रहे हैं कि आवृत्ति इसकी यानी Frequency है 500। अगर आप लोग नोट करना चाहें तो बता दीजिएगा, आप लोग बड़े फास्ट हैं भाई, बहुत तेजी से लगा लेते हैं न्यूमेरिकल। 0.05, ठीक है। आगे देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि यदि किसी तरंग की आवृत्ति 500 हर्ट्ज है तथा उसका तरंग दैर्ध्य 0.4 मीटर है तो 800 मीटर डिस्टेंस की दूरी, मतलब 800 मीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा। If a velocity have a frequency of 500 hertz and a wavelength of 0.4 metre, then calculate the time taken by this to cover a distance of 800 metre, ठीक है, 800 मीटर दूरी तय करने में टाइम लगेगा। तो सबसे पहले आप यहीं से आप देखोगे वेलोसिटी क्या हो जाती है, एफ लैम्डा हो जाती है, ठीक है। यहीं से आपको आएगा ये लैम्डा इधर जाएगा गुणा हो जाएगा, तो वेलोसिटी जो होगी वो जाएगी एफ इंटू लैम्डा। बस इतना ही सही कर लीजिए, 500 यहां से वेलोसिटी निकाल रहे हैं, velocity equals to F into lambda that is 500 into 0.4, ठीक है। तो यहां से आ गया 200 मीटर पर सेकेंड। देखिए कोई त्रुटि तो नहीं है। Velocity equals to F into lambda, frequency है 500 हर्ट्ज और इसकी जो लैम्डा यानी कि तरंग दैर्ध्य है यानी वेवलेंथ है वो 0.4 और यहां से आ जाता है 200 मीटर पर सेकंड इसकी वेलोसिटी, ठीक है। इतनी बात अभी तक समझ में आई। अगर आपके पास वेलोसिटी हो तो दूरी निकालने के लिए क्या करोगे, आप जानते हो velocity equals to distance upon time, इतना तो आपको पता है। आपको टाइम चाहिए तो टाइम इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। डिस्टेंस कितना दे रखे हैं 800, भाई 200 की रफ्तार से चल रहे हो, 800 मीटर दूरी कितने देर में तय करोगे, कॉमन सी बात है, यानी 4 सेकेंड। क्लियर हो गई इतनी बात। Prashant Pathak very good afternoon. Kumari Sudha दो सौ दो हजार मीटर पर सेकंड, ये यहां पे डेसिमल भी है भाई, इसको हटाइए, इसको डेसिमल है, देखो यहाँ पे दशमलव भी तो है, चार पच्चीस बीस ऐसे करके आया था, खैर यहाँ डेसिमल है, ठीक है, पॉइंट फोर मीटर है, उसको सही कर लीजिए सुधा जी। चलिए बहुत अच्छे, आप लोग की संख्या अचानक से बढ़ी थी फिर घट रही है। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं, बस इतने ही न्यूमेरिकल थे, बस छोटे छोटे वैल्यूज को चेंज करता है, खास करके जितने भी प्रश्न अभी तक आए हैं उसमें वेलोसिटी पूछा है, वेलोसिटी पूछा है या फिर लैम्डा पूछा है या Frequency पूछा है, तो तीनों पे बेस्ड एक ही फॉर्मूला है, v equals to F lambda कह दीजिए या f equals to v by lambda कह दीजिए, ठीक है। एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, बाकी दो चीजें आपको दी रहेंगी और तीसरी निकालनी होंगी। यदि कोई प्रश्न ऐसा आ जाए कि उसमें एक ही चीज दिया है और अगला निकालना है तो इसका मतलब वो क्या होगा, या तो Frequency होगी और टाइम पीरियड पूछा होगा, या टाइम पीरियड दिया होगा Frequency आपको निकालनी होगी। समझ रहे हैं, बस इतना सा ध्यान देंगे तो कॉमन सेंस आप रखोगे और सारा का सारा निकलता चला जाएगा। क्लियर हो गई इतनी बात। चलिए अब हम लोग आज ध्वनि स्टार्ट करते हैं कि ध्वनि होती क्या है। <clears throat> कल हम लोगों ने पढ़ा वेव के बारे में, तरंग के बारे में, और तरंग में हमने देखा कि किस तरह से तरंग बनता है, यानी एक डिस्टर्बेंस से बनता है और कैसे एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है। अब हम बात कर रहे हैं ध्वनि की। तो ध्वनि जब भी होती है तो किसी न किसी वाइब्रेशन से बनती है, किसी न किसी वाइब्रेशन भी बनती है। वाइब्रेशन का मतलब होता है स्पंदन, वाइब्रेशन, वाइब्रेशन को ही कहते हैं कंपन या स्पंदन, ठीक है। कोई तगड़ा कपकपाहट चाहिए, कोई तगड़ा सा कंपन चाहिए तो एक ध्वनि उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। प्रोडक्शन ऑफ sound में इसको स्टडी करते हैं। तो क्या हो सकता है, ऐसे मान लीजिए एक ढोलक आपने ले लिया या तबला ले लिए, आपने इस पे खूब तेजी से पीटना शुरू कर दिया। जैसे ही आप पीटोगे तो इसका ये जो सरफेस होगा, ये मेम्ब्रेन होगा, ठीक है, ये मेम्ब्रेन होगा, ये बहुत तेजी से वाइब्रेट करेगा ना, इसी का वाइब्रेशन जो होगा एक sound हमको जनरेट करके दे देता है। जैसे गिटार देख लीजिए। अगर बात करें ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स में क्या होता है, एक वॉइस बॉक्स होता है ना, आप लोगों ने पढ़ा है वॉइस बॉक्स। तो वॉइस बॉक्स में दो कॉर्ड्स होते हैं जिनको कहते हैं वोकल कॉर्ड। क्या कहते हैं? वोकल कॉर्ड्स। इसको कहते हैं वाक तंतु। क्या बोलते हैं? वाक तंतु, मतलब ऐसे तंतु या ऐसे धागे जो वाक यानी वाणी यानी शब्द आपके मुंह से निकाल दें। तो वाक तंतु होते हैं, ये बहुत तेजी से वाइब्रेट करते हैं। हमारे यहाँ गले पे होते हैं ना, एडम्स एप्पल देखा है आपने, तो वहीं पे क्या होता है कि ये वाक तंतु होते हैं दो, और दोनों बहुत तेजी से वाइब्रेट करते हैं, इनके वाइब्रेशन से ही sound मिल जाता है। क्लियर हो गई इतनी बात? सर हर्ट्ज बता दी दीजिए। हर्ट्ज का मतलब होता है पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में कितनी बार, यानी वही वेव एक सेकेंड में कितनी बार आ रहा है उसी का। पिछला लेक्चर देख लीजिएगा, उसमें बड़े फनी तरीके से हमने समझाया आपको, दोबारा से रिवाइज कर लीजिएगा। तो ये होता है वाक तंतु। अच्छा, वाक तंतु भी दो तरह के होते हैं, ठीक है, मतलब एक मेल्स में अलग होते हैं और फीमेल्स में अलग होते हैं। मेल फीमेल में देखिए, मेल में क्या होता है 1.75 से लेकर के 2.25 तक ये सेंटीमीटर्स में होता है, और फीमेल्स में जो होता है 1.25 से 1.75 सेंटीमीटर तक होता है, ठीक है। यहां से एक बड़ी रोचक बात है, हालांकि एग्जाम में नहीं आएगा आपके, लेकिन इसको समझने के लिए बात क्या है, देखिए ध्यान दीजिए कि मेल्स हैं यानी कि ये पुरुष हैं, ये फीमेल्स हैं, तो दोनों की आवाज में तो आपको अंतर दिखता होगा, आप जान जाते होगे, सुन करके समझ जाते होगे। समझ में अगर आप लोग को आ रहा है तो वाई लिख करके रिप्लाई करिए, थोड़ा सा आइडिया हमें भी लगे, ठीक है। तो इन दोनों के आवाज में अंतर आपको दिखती है, तो आवाज में जो अंतर होती है वो इसी वजह से होती है क्योंकि उनके कॉर्ड्स जो होते हैं वो अलग अलग लंबाई के होते हैं। उनके कॉर्ड्स क्या होते हैं? अलग अलग लंबाई होते हैं। गला पूरा सा फाड़िए, मतलब मुंह पूरा तगड़ा सा खोलिए और झांकिए उसमें आईने के सामने देख करके, तो आप देखोगे कुछ इस तरह की आवृत्ति मिली गई, मुंह खुला हुआ है, इसके बाद ये टंग्स हैं और यहाँ ऊपर से मतलब ऊपर का सिरा है, तो यहाँ पे आप देखोगे कुछ इस तरह से ऐसे करके आपको आकृति दिखेगी। और यहाँ पे एक वो होता है ना, क्या वो एपिग्लॉटिस, तो ये जो दोनों थ्रेड्स होते हैं दोनों साइड में, इसी को बोलते हैं वाक तंतु, इसी को बोलते हैं वाक तंतु यानी वोकल कॉर्ड्स।
तो ये ये टंग है, ठीक है। खैर मिटा देते हैं क्योंकि बड़ा बेकार सा चित्र बना हुआ है, आप लोग समझोगे नहीं, मजाक बना दोगे। वेरी गुड, आप लोगों ने वही टाइप किया। चलिए, तो हमने बताया कि उनके कंपन से ही ध्वनि आ रही, उनके वाइब्रेशन से ही ध्वनि आ रही, ठीक है, वाइब्रेशन से ही ध्वनि आती है। आप लोग नोट कर लीजिए, एग्जाम में आपके आया है कि वाइब्रेशन से ही ध्वनि उत्पन्न होती है। क्लियर है, कंपन से ही ध्वनि उत्पन्न होती है। अब ये वाकतंतु की बात की, मेल्स की और फीमेल्स की बात कर लिए। मेल्स में बड़ा और फीमेल्स में वाकतंतु की लंबाई छोटी होती है। छोटे और बड़े से मतलब समझिए अंतर। आपको यदि किसी चीज को वाइब्रेट कराना हो तो जितना बड़ा होगा, जितना बड़ा होगा, फिर से देख लीजिए कि अगर कोई वस्तु बहुत बड़ी है और इसको आप वाइब्रेट कराओगे ना, तो यहां पे तो वाइब्रेशन, वाइब्रेशन बड़े आसानी से बन जाएगा, लेकिन जैसे जैसे लंबाई बढ़ेगी वैसे वैसे ही इसको तय करने में जो दूरी तय करनी पड़ेगी, यानी ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, यानी इसको हम लोग बोलते थे आयाम, तो ये आयाम यानी एम्पलीट्यूड बहुत ज्यादा तय करना पड़ेगा ना, बहुत ज्यादा तय करना पड़ेगा, यानी एनर्जी की ज्यादा खपत होती है, यानी जो पुरुष होते हैं उनको बोलने में एनर्जी की जरूरत ज्यादा पड़ती है। दूसरी चीज, क्योंकि एनर्जी बचाना है ना, एनर्जी तो भाई बचाना है, ये किसी भी, आ, किसी भी ह्यूमन बॉडी हो या कोई भी बॉडी हो, क्वांटिटी हो, वो अपना चाहती है एनर्जी बचाए रखे। तो ऊर्जा का संरक्षण क्यों करना है, तो क्या करते हैं, कम से कम वाइब्रेट करते हैं, जितनी भी लंबाई होगी उतना ही कम वाइब्रेशन होगा। ध्यान रखिए, इसको नोट लीजिए, नोट कर लीजिए कि वस्तु की लंबाई तथा उसकी आवृत्ति एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। लिख लीजिए, लेंथ यानी लंबाई इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू Frequency. कुछ लोगों को ये चीज नागवार लग रही होगी क्योंकि, क्योंकि बोल रहे होंगे कि भाई गिटार में तो बड़े बड़े लंबे लंबे धागे होते हैं और उसके हिसाब से वाइब्रेशन मिलता है। तो ध्यान रखिए दोनों एंड फिक्स होते हैं। दूसरी चीज क्या होती है, फिक्स होने के साथ साथ में उसी प्रकार का, उसी हिसाब का हमको ध्वनि चाहिए होता है, ठीक है, उसी हिसाब का ही हमें ध्वनि चाहिए होगा, इसलिए लंबाई करते हैं। लेकिन अगर कंपन की बात करें तो जितना ही छोटा होगा उतना ही अधिक कंपन करेगा। इवन आपको बता दें, अगर लंबाई एक निश्चित दौर से छोटी हो जाती है तो ऐसा कंपन होता है, इतनी ज्यादा Frequency होती है हम लोग सुन ही नहीं पाते। खैर अभी पढ़ने वाले हैं इसके बाद जस्ट उसी को कि कैसे कम Frequency अगर बड़ी हो जाए, ज्यादा हो जाए तो हम लोग सुन नहीं पाते। खैर तो हमने बताया लंबाई ज्यादा होने पे Frequency कम हो जाती है, और Frequency कम हो जाती, ध्यान रखिए अभी हम लोग पढ़ेंगे एक सुर यानी पिच या तारत्व, तो उसमें इसका जिक्र आएगा। खैर साथ साथ में आप देख लीजिए, खैर इंटेंसिटी भी जिक्र करने वाले हैं, कल आप लोग काफी कंफ्यूज हो गए थे उसमें। तो यहीं से एक क्वेश्चन आता है कि फ्लूट का, बांसुरी का, तो फ्लूट की बात करते हैं, बांसुरी की बात करते हैं, तो एग्जाम में क्वेश्चन आपके आया है कि बांसुरी की लंबी बांसुरी अपेक्षाकृत कम तारत्व देते हैं, लंबी बांसुरी अपेक्षाकृत कम तारत्व देते हैं क्योंकि, ठीक है, the lengthy flutes are less, less pitchy because of, मतलब ल-, जो लंबे बांसुरी होंगे वो कम पिच होंगे, उनका कम पिच होता है क्योंकि, यानी उनकी Frequency कम होती क्योंकि, तो हमने बताया कि अगर लंबाई ज्यादा होगी तो Frequency कम हो जाएगा, लंबाई ज्यादा होगी तो Frequency कम हो जाएगा। पुरुषों में लंबाई ज्यादा होती है इसलिए Frequency कम हो जाता है, और जब Frequency कम होता है तो उसको बोलते हैं ग्रेवीनेस। क्या बोलते हैं? ग्रेवीनेस। लिखिए यहीं पे, लेस Frequency equals to more gravy, grave मतलब मोटा, भारी, ठीक है। और हाई Frequency, आज का लेक्चर बड़ा ही दिलचस्प है तो बड़े ध्यान से सुनिएगा। हाई Frequency मतलब मोर श्रिल, श्रिल मतलब पतला, तीक्ष्ण या पतला, ठीक है। इतनी बात अभी तक क्लियर हो गई? वाई लिख के टाइप करिए भाई, आप लोग बीच बीच में आते जाते रहते हो। तो हम लोगों ने अभी तक देखा कि किस तरह से वॉइस बॉक्स हमारे ध्वनि का उत्पन्न, उत्पत्ति करता है और उस ध्वनि यंत्र को हम बोलते हैं लैरिंक्स या फिर वाक तंतु बोलते हैं। वाक तंतु दो होते हैं और साथ साथ में मेल्स में अलग लंबाई की और फीमेल्स में अलग लंबाई के पाए जाते हैं। और लंबाई जैसे जैसे बढ़ती है वैसे वैसे उनकी Frequency कम हो जाती है, और क्योंकि Frequency पे ही तारत्व निर्भर करता है, ज्यादा Frequency ज्यादा तारत्व मतलब मोर पिच, तो इसीलिए आगे पढ़ेंगे, खैर पिच में उसको डिस्कस करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अच्छा, कल हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था इंटेंसिटी के बारे में, है ना। तो देखिए बात ये होती है कि जो छोटे exams होते हैं, ठीक है, छोटे exams होते हैं उनके पेपर में आप, आप लोग देखोगे एग्जाम के बाद में तीन बार तो आंसर कीज आती हैं, है ना। बात सही है कि नहीं सही है? यानी जो छोटे exams होते हैं उनकी आंसर कीज तीन बार आती हैं। क्यों तीन बार आती हैं? क्योंकि बार बार उनकी गलती रहती है। तो गलती इतनी रहती है, कभी कभी उनकी गलतियाँ जो बार बार दो तीन एग्जाम में कर देते हैं वो सही मान ली जाती है। समझ रहे हैं आप बात को? कभी कभी क्या होता है कि उनकी वही गलती बार बार रिपीट करके वो सही बना देते हैं। कोई गलती बार बार रिपीट हो तो सच लगने लगती है। तो वैसे ही कल हम लोगों ने जो पढ़ा था इंटेंसिटी यानी तीव्रता, इवन जैसे आप एसएससी सीजीएल की क्लासेस लोगे, यूपीएसआई की क्लासेस लोगे, यानी छोटे exams की क्लासेस लोगे, तो उसमें इंटेंसिटी को कुछ और बताया जाएगा, बताया जाएगा कि एम्पलीट्यूड पर निर्भर करता है, ठीक है। लेकिन जब आप स्टेट पीसीएस की क्लास लोगे, जब आप UPSC की क्लास लोगे, तो उसमें बताया जाएगा कि इंटेंसिटी डिफरेंट चीज है, वो Frequency पे निर्भर करती है, और लाउडनेस यानी प्रबलता जो होती है, ठीक है, वो निर्भर करती है आपका एम्पलीट्यूड पे। क्लियर हो गई बात? <clears throat> खैर हम लोग उसी को पढ़ने वाले हैं फिलहाल। अभी पहले देख लेते हैं sound के कितने प्रकार होते हैं। Sound के कितने प्रकार, तो तीन तरह के sound होते हैं, ठीक है, तीन प्रकार के sound होते हैं। एक होता है इंफ्रा, एक होता है ऑडिबल, ये तो आप लोग जानते ही होंगे वैसे, एक होता है अल्ट्रासोनिक, ठीक है, ये इसको बोलते हैं इंफ्रासोनिक, ये ऑडिबल रेंज हो जाता है। इंफ्रा का मतलब होता है 20 हर्ट्ज से कम, 20 हर्ट्ज से कम, यानी एक आवृत्ति, मतलब 20 आवृत्ति से कम हो एक सेकंड में, ठीक है। ऑडिबल में क्या हो जाता है, 20 से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक, 20,000 या किलो बोल सकते हैं। अल्ट्रा में क्या हो जाता है, 20 किलो हर्ट्ज से भी अधिक, 20 किलो हर्ट्ज से भी अधिक हो जाता है। इतनी बात समझ में आ रही है आपको? ये तो बड़ा कॉमन सा चीज था।
अब यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि UPPSC में क्वेश्चन आया हुआ है आपके, उसमें आया हुआ है कि मानव क्षमता कहाँ तक है, मतलब मानव क्षमता कहाँ तक है, तो आप बताओगे 20 किलोहर्ट्ज, लेकिन उन्होंने गलत बता दिया था। क्यों गलत बता दिया था? स्टेट पीसीएस होता तो बिल्कुल गलत नहीं बताता, यानी कि इवन अगर वनडे एग्जाम होता तो बिल्कुल तालियाँ बजा रहे होते कि आपने सही बताया, लेकिन उन्होंने गलत इसलिए बताया क्योंकि जो चाइल्ड होता है ना, इसको नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट है, जो चाइल्ड की क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, ठीक है, ये फाइव इयर्स की बात हम कर रहे हैं, लेस देन फाइव इयर्स की, ये 25 किलो हर्ट्ज तक होती है। इसको नोट कर लीजिए कि एक जो शिशु होता है ये 25 किलो हर्ट्ज तक के Frequency को सुन सकता है। एक शिशु जो होता है वो 25 किलो हर्ट्ज तक के फ्रीक्वेंसीज को सुन सकता है। नोट कर लिया इसको। अब देखिए ध्यान से, हमने अभी जब आपको बताया तो हमने बताया कि कंपन से होता है, ठीक है, ध्वनि उत्पन्न कैसे होता है? कंपन से होता है। कंपन मतलब होता है कितना तेज वाइब्रेट कर रहा हो, कितना तेज आप वाइब्रेट कर रहे हो। अगर एक सेकंड में आपने 20 बार वाइब्रेट करा दिया, एक सेकंड में आपने 20 बार वाइब्रेट करा दिया तो आप सीधे जंप कर जाओगे ऑडिबल रेंज में। लेकिन अगर 20 से कम वाइब्रेट कराया तो आप नहीं समझ पाओगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे जैसे भूकंप आता है तो वो इंफ्रासोनिक होता है। भूकंप कैसे होते हैं? इंफ्रासोनिक। एग्जांपल्स में लिख लीजिए इसमें अर्थक्वेक्स। हालाँकि क्वेश्चन इस तरह से नहीं आया था, क्वेश्चन इस तरह से आया था कि जो जीव होते हैं, जैसे एलिफेंट की बात किया था, वेल्स की बात किया था, कि ये सारे भूकंप में नहीं मारे जाते, कुत्ते भूकंप में नहीं मारे जाते, कारण क्या है? तो कारण यही था क्योंकि वो इतने सेंसिटिव होते हैं कि वो इंफ्रासोनिक साउंड्स को सुन सकते हैं, ठीक है। ऐसे जानवर इंफ्रासोनिक साउंड्स को सुन लेते हैं, ये उनके बीट्स को फील कर लेते हैं, और क्योंकि ये फील कर लेते हैं इसलिए ये सारे के सारे बच जाते हैं। तो एग्जाम्पल में कौन कौन से जीव आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे नंबर वन पे आ जाता है वेल्स, एलिफेंट, राइनोज, राइनो या राइनोसोरस, बात वही हुई, गैंडे, ये गैंडा है, ये हाथी है, ये व्हेल मछली है। क्लियर हो गई थी बात। साथ साथ में कुछ ऐसे भी जीव हैं, जैसे पक्षी जगत के बहुत सारे ऐसे ऐसे जीव हैं जो भी इनको भी समझ लेते हैं, हालाँकि वो सुन नहीं पाते पर महसूस कर लेते हैं, यानी उसका स्पंदन अपने त्वचा पर अनुभव करते हैं। ये स्टेट पीसीएस के लिए भी नहीं, UPPSC में पहले आते थे ऐसे एग्जाम में क्वेश्चंस, लेकिन अब ऐसे भी प्रश्न नहीं आते, बड़ा आसान कर दिया आप लोग का सिलेबस, तो घबराइए बिल्कुल नहीं। ऑडिबल हम सभी लोग परिचित हैं, जो कुछ भी हम लोग सुन पाते हैं वो सभी किसमें आता है, ऑडिबल रेंज में आता है। और अल्ट्रा की बात करें, ये हम लोग नहीं सुन पाते, ये हम लोग नहीं सुन पाते। अच्छा, इसका हिंदी नाम भी लिख लीजिए। इंफ्रा का मतलब होता है अव, अवनति जानते हैं, अव मतलब कम, ठीक है, और सोनिक मतलब श्रव्य, इंफ्रा ऑडिबल या और ये इसको ऑडिबल मतलब श्रव्य, मतलब जो सुनने योग्य हो, जिन्हें आप सुन सकते हो, इसको क्या बोल देते हैं? पराश्रव्य, ठीक है। इसे परावैगनी, बैगनी होता है, उसके बाद परावैगनी मतलब उससे ज्यादा आवृत्ति हो गई, तो ऐसे इस बात हो गई पराश्रव्य। क्लियर हो गई इतनी बात? कोई चीज नहीं समझ में आ रही तुरंत मैसेज करिए। आप लोग की संख्या बड़ी फ्लक्चुएट कर रही भाई, आप आते जाते रह रहे हो, इंटरेस्ट नहीं आ रहा हो तो बताइए, या कोई भी समस्या हो तो भी बताइए, साथ में मैसेज में लिखिए, कमेंट डालिए। अल्ट्रासोनिक अगर बात करें तो इसके लिए आ जाते हैं बहुत सारे जीव, जैसे कैट्स आ जाते हैं, डॉग आ जाते हैं, ठीक है। सबसे फेमस एग्जांपल है बैट का, बैट मतलब चमगादड़, चमगादड़ आती है, डॉल्फिन आ जाती है, ठीक है। और साथ साथ में जितने भी प्रीडेटर्स होते हैं, प्रीडेटर्स, प्रीडेटर्स का मतलब होता है शिकारी जंतु। क्या होता है? शिकारी, जो शिकार करते हैं, यानी अन्य जीवों को मार के खाने वाले जीव, ठीक है। तो ऐसे सारे के सारे जीव जो अन्य, अन्य जीवों को मार के खाने वाले होते हैं, वो लोग कभी-कभी बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, यानी कि अब कभी शिकार पकड़ने जा रहे होते हैं, शिकार मतलब प्रे और शिकारी मतलब प्रेडेटर, तो क्या करते हैं, बड़े शांति से बैठे होते हैं और बहुत तरीके से सुन रहे होते हैं, मतलब बहुत ध्यान से सुन रहे होते हैं, और उस समय ये जरूरत से ज्यादा ध्वनि का दायरा जो है कवर करते हैं, ठीक है। यानी वो लोग बहुत सारा पार्ट जो है अल्ट्रासोनिक का कवर कर ले जाते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? तो जितने प्रेडेटर्स टाइप के एनिमल्स होते हैं, जैसे शेर हो गया, बाघ हो गया, चीता हो गया, ये सारे के सारे किसमें आएंगे? अल्ट्रासोनिक सेंसिटिव में आ सकते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? अच्छा, एक साथ साथ में कभी-कभी मंकीज का भी दिया रहता है। अच्छा, स्नेक्स को भी कहीं-कहीं इसमें डाला गया है, पर मैं उससे थोड़ा सहमत नहीं हूं, इसलिए उसको यहाँ पे नहीं रखूंगा, ठीक है। हालांकि एग्जाम में किसी आया भी नहीं है तो कोई बात भी नहीं होती। क्लियर हो गई इतनी बात आप लोग को? अगर क्लियर हो गई तो वाई लिख करके टाइप करिए। Ultra bat, what about owl? ये डिस्टेंस से रिलेटेड रहता है। जी जी, अभी हम लोग इको पढ़ेंगे ना, तो इको में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से प्रेडेटर्स जो होते हैं, मतलब जो इनका अल्ट्रासोनिक साउंड्स का एग्जाम हेल्प लेते हैं, वो लोग किस तरह से पकड़ते हैं, ठीक है। तो आपने अभी पूछा था आउल के बारे में, तो आउल देखो कुछ बात ऐसी होती है ना कि थोड़ा सा विपरीत जाती है, यानी कुछ जीव ऐसे होते हैं जो थोड़ा सा प्रकृति उनको उलझाए रखती है, यानी विपरीत बना देती है, ताकि आप लोग के लिए एक एग्जाम्पल हो जाए। उनका कुछ सिस्टम अभी तक लोगों को समझ में नहीं आया है, हालांकि रिसर्च चलता रहता है, पर हम लोग सही उसका जो है वक्तव्य नहीं दे पाते। जैसे कुछ दिनों पहले बैट के बारे में कुछ अलग सिद्धांत था, पांच साल पहले एक नया सिद्धांत आया, आप लोग जानते ही हो। ऐसे ही अगर आप देखोगे जुगनू के बारे में, तो उसका सिद्धांत पहले न जाने क्या चल रहा था, अभी एक नया सिद्धांत प्रकाशित किया गया। तो हम देखते हैं कि समय के साथ साथ बदलता रहता है, वो थोड़े से चैलेंज करते हैं, ठीक है। गादुर आप नाम सुने होंगे, वो भी उल्टे लटके रहते हैं। आउल के नाम करोगे तो आउल को ऐसा नहीं दिखता नहीं है, वो दिखता है उनको, लेकिन ज्यादा लाइट में वो धुंधलापन उनको फील हो जाता है, ज्यादा लाइट में चकाचौंध में वो परेशान हो जाते हैं, ठीक है।
तो कम लाइट में वो ज्यादा ट्रेवल करते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं कि रात ही में चलेंगे, वो शाम में चलेंगे। अच्छा, उल्लू को उल्लू इसलिए बोला जाता है क्योंकि वो दिन का काम रात में कर रहा है, भाई अपनी आंखों से ही मजबूर है, लेकिन दिन का काम क्योंकि रात में कर रहा है इसलिए उसको उल्लू बोलते हैं। तो आदमियों में भी जो ऐसा उल्टा सीधा काम करते हैं उनको भी उल्लू यानी मूर्ख बोला जाता है। क्लियर हो गई इतनी बात। अब इन सबके यूजेस देख लेते हैं, खास करके इसके अल्ट्रासोनिक के यूजेस क्या क्या हैं ये सारे देख लेते हैं। बहुत सारे यूजेस हैं, देखते हैं क्या क्या यूजेस हैं इसके। सबसे पहले आती है दुनिया उस जमाने की जब युद्ध हुआ करते थे। युद्ध हुआ करते थे तो लोगों को मैसेज भेजना भेजना होता था, तो मैसेज ऐसा भेजते थे कि कोई और सुन ना पाए और जिसको सुनाना चाह रहे हैं उसी को सुना ले जाएं। तब की बात कर रहे हैं जब ईएम waves पे हम लोग की विजय नहीं प्राप्त हुई थी, ठीक है। Electromagnetic Waves वगैरह यानी रेडियो waves वगैरह की विजय हम लोग नहीं करते थे, तब की बात हम कर रहे हैं। तो ऑडिबल जो रेंज है यही हम लोग सुन सकते हैं, ठीक है। इससे ज्यादा जैसे हुआ, अभी हमने बताया था ना कि बहुत सारा ध्वनि ऐसा होता हम नहीं सुन पाते, तो नहीं सुन पाते क्योंकि इससे ज्यादा एनर्जी हुई हम नहीं सुन पाएंगे, समझ रहे हैं बात को। लेकिन आप ध्यान रखिए जब शोर की बात करेंगे, लाउडनेस की बात करेंगे, डेसिबल की बात करेंगे, तो अगर ज्यादा आप कर दोगे ना तो इतनी ज्यादा वो हो जाएगी कि हमारे कान के पर्दे फट जाएंगे, हम लोग बहरे हो सकते हैं। पढ़ेंगे अभी हम लोग कि अगर शोर यानी कि वहां पे भी तीव्रता बोलते हैं, लेकिन वो तीव्रता नहीं है, वो शोर है, वो लाउडनेस, वो प्रबलता है, ठीक है। तो उसको ज्यादा कर देने पे क्या होता है, कान के पर्दे फट जाते हैं। परंतु अगर Frequency ज्यादा कर दी जाए तो उसको बोल देते हैं अल्ट्रासोनिक, और इससे कान के पर्दे नहीं फटते हमारे, हम लोग इससे रेजोनेट नहीं कर पाते, रेजोनेट मतलब अनुनादित नहीं कर पाते, मैच नहीं कर पाते, और हमारे जो कान के तीनों है ना, इनकस मेलियस सीजर, ये सारे उसके साथ में सही से मैच नहीं कर पाते और इसको सुन ही नहीं पाते। क्लियर होगी बात। लेकिन इनमें एनर्जी ज्यादा होती है, इनकी इंटेंसिटी ज्यादा होती है। स्टेट exams के लिए, वनडे exams के लिए मैं नहीं कहूंगा, वनडे exams के लिए मतलब इंटेंसिटी मतलब तीव्रता, तीव्रता मतलब तेज। वनडे एग्जाम यही समझते हैं कि भाई तीव्रता मतलब तेज, जो तेज हो। अब तेज की अगर आप बात करोगे तो सीधे आप बात करते हो एम्पलीट्यूड की। भाई तेज का मतलब क्या है, बहुत तेज आवाज हो, शोर हो, तो तेज का मतलब हो जाता है कि इसे मान लो ये वेव है, ठीक है, ये डायग्राम बना लीजिएगा, ये वेव है, ठीक है। अब तेज की अगर हम बात करें, तेज की अगर बात करें तो तेज में यही चीज वैसे ही रहेगा, बस इतना इतना सा हो जाएगा, समझ रहे हैं बात। यानी इसका जो आयाम है, ऊपर का विस्तार है, ये बढ़ जाता है, समझ रहे हैं आप बात को। लेकिन जब तीव्रता की बात करते हैं यानी इंटेंसिटी की बात करते हैं तो रहता उतना ही है, जितना दोलन इसका है आयाम उतना ही रहेगा, पर Frequency बढ़ जाएगी, इतनी सारी इतनी सारी इसी में होने लगेंगी, समझ रहे हैं बात को। तो ज्यादा लंबाई नहीं घेरेगा यानी आयाम नहीं होगा, पर Frequency बढ़ जाएगी। और जितना बार जो हिल रहा है इसका मतलब उसके पास उतनी ज्यादा एनर्जी है, जितना ज्यादा हिल रहा है इसका मतलब उतनी ज्यादा एनर्जी है, समझ रहे हैं बात को। आवाज क्लियर आ रही है आप लोग को? हाँ, पोल्यूशन की बात करें, नॉइस की बात करें, लाउडनेस की बात करें, प्रबलता की बात करें, शोर की बात करें, तो वो सारे के सारे डेसिबल में मापे जाते हैं। पर अगर इंटेंसिटी की बात करें तो इंटेंसिटी एक्टिवोमीटर पे नापा जाता है, कहीं कहीं ऑडियोमीटर पे नापने की बात करते हैं पर मापते नहीं है, ऑडियोमीटर पे भी शोर को ही मापते हैं। क्लियर हुई बात? पर वनडे exams में थोड़ा सा दोनों को एक ही मान लिया है उसने और इसीलिए बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है।
चलिए यूजेस की हम बात कर रहे थे। सबसे पहला था सीक्रेट मैसेज, यानी कि संदेश में भेजने के लिए एक मैसेज। तो उन्होंने बोला था एक गाल्टन, एक गाल्टन पर्सन थे, ठीक है, गाल्टन एक पर्सन थे, इनका नाम था क्रिश्चियन गाल्टन, ठीक है, क्रिश्चियन गाल्टन अठारह सौ बयालीस बाईस के आसपास में इनका जन्म हुआ था। तो इन्होंने एक सीटी बनाई थी, ठीक है, गाल्टन विसल, तो या गाल्टन सीटी लिख लीजिए। तो ये ऐसी सीटी होती थी, बजाते हो तुमको खुद नहीं सुनाई देगा कि बजा भी मैं पा रहा हूं, लेकिन जो आसपास के कुत्ते होते थे, बिल्ली होते थे, वो तुरंत पलट के देखते थे, यानी वो सुन सकते थे, वो सुन सकते थे। क्लियर हो गई बात? तो पहला एग्जांपल हो गया गाल्टन विसल। गाल्टन विसल में किसका इस्तेमाल होता है? अल्ट्रासोनिक का। दूसरा सोनोग्राफी। सोनोग्राफी से सभी परिचित होंगे, जैसे पथरी हो जाती है किसी को ना, किडनी में स्टोन स्टोन हो जाता है, क्या करते हैं? अल्ट्रासाउंड कराते हैं। बेबी का लिंग निर्धारण जो होता है, ठीक है, फीमेल और मेल है या फीमेल है, सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है वो भी सोनोग्राफी से होता है। हालांकि वो एक अलग यूज है, हालांकि उसका इससे कोई लेना देना नहीं होता है। मेन इसका होता है कि अंदर कुछ भी हो उसका एक इमेजिंग कर लेंगे। सोनोग्राफी में क्या करते हैं, जो कुछ भी बॉडी के अंदर होगा उसका इमेजिंग कर लेंगे। और इमेज करके आप क्या पता लगा रहे हो वो आपके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन इसका काम होता है इमेजिंग करना। जैसे स्टोन हो गया, ठीक है, गांठ हो गई, कुछ बच्चा निकल गया, सिक्के उक्के निकल गया, ठीक है, इन सभी में क्या होता है, सोनोग्राफी करते हैं। अल्ट्रासाउंड आप बोलते नहीं, अल्ट्रासाउंड कराने गए थे, सेम वही चीज होती है। क्लियर हो बात? तीसरी बात होती है दरारें, दरारें या क्रैक्स। जो ट्रेन होते हैं ना, ट्रेन चलते रहते हैं और पटरियों पे चलते रहते हैं, तो क्या होता है, इनकी पटरियां वटरियां कभी कभी टूट जाती हैं, हल्की हल्की दरारें पड़ जाती हैं। अब दरारें बाहर से तो भरा भरा दिख रहा है, बाहर से भरा भरा दिख रहा है, मान लो ये पहिया है ट्रेन का, तो बाहर से, मतलब मैं साइड से देख रहा हूं, नहीं तो कहो गोल होता है, साइड से देख रहा हूं, तो होता क्या है कि बीच में मान लो यहाँ पे क्रैक आ गया दो जगह, हमको नहीं दिख रहा है, अंदर आया होगा कहीं, हमको दिख नहीं रहा है। तो क्या करते हैं, इधर एक sound, sound सोर्स लगाते हैं जो कि अल्ट्रासोनिक sound बनाता है, और जब ये जाएगा ना, अगर सारा का सारा क्रॉस कर जाए तो कोई बात नहीं, अगर ये क्रॉस नहीं किया यानी रिसीवर पे सारे नहीं आए, यानी कुछ ऐसे होंगे जो रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, तो दरारों में, दरारों में क्यों रिफ्लेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि माध्यम बदल जाता है, ठीक है। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, खैर वो डिफरेंट टॉपिक अभी पढ़ते हैं आगे धीरे धीरे करके, नहीं तो भटकते रहेंगे। तो जब ये रिफ्लेक्ट हो जाते हैं तो जान जाते हैं कि इसका मतलब अगर पूरा यहाँ नहीं आया इसका मतलब क्या है, इसमें दरार है, और दरार है तो उसको रिप्लेस कर देते हैं। क्लियर बात? नहीं रिप्लेस करेंगे तो एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता है, ना जाने कितने लोगों की जाने जा सकती है। तो दरारें रेल के पहियों में, पटरियों में, घरों में, ठीक है, बिल्डिंग्स के दीवारों में, या कहीं कहीं वैक्यूम चैम्बर्स बना दे, बना दिए होते हैं लोग ना घरों में। घरों में क्या करते हैं, बीच में ऐसे दीवार बहुत मोटी सी बनाए रहेंगे, आदमी जान ही नहीं पाता कि यार इसके पीछे कुछ है भी, पता चलता है पीछे का और कमरा है, तहखाना बनाए हुए होते हैं, तो वहां पे भी हम लोग अल्ट्रासोनिक sound का इस्तेमाल करके जान लेते हैं कि पीछे है क्या, खाली है या भरा एक स्थान है। क्लियर हो गई इतनी बात? तो सबसे पहले हम लोग दरारें या तहखाने या वैक्यूम्स जानने के लिए, वैक्यूम वॉल वगैरह निर्धारित करने के लिए पता करते हैं। चौथी बात, कीटनाशक।
कीटनाशक यानी पेस्टिसाइड के रूप में, पेस्टिसाइड के रूप में, पेस्टिसाइड के रूप में कैसे कर लेते हैं? अल्ट्रासोनिक Frequency जो होती हैं, हमने बताया था ज्यादा Frequency मतलब ज्यादा एनर्जी, और सबकी एनर्जी बर्दाश्त करने की क्षमता अलग-अलग होती है। तो इनके वाइब्रेशन से वो जो कीड़े होते हैं ना, खुद में वाइब्रेट करने लग जाते हैं। हम लोग तो महसूस नहीं कर पाते, लेकिन वो इतने छोटे होते हैं, वो खुद ही वाइब्रेट करने लग जाते हैं, और इतनी ज्यादा वाइब्रेशन होती है कि उनके न्यूरल फेलियर हो जाता है, उनका न्यूरल नर्वस फेलियर हो जाता है, ठीक है। और क्योंकि नर्वस फेलियर हो जाता है, वो वहीं की वहीं डेथ हो जाती है या ब्लीडिंग हो जाती है, ठीक है। तो कुल मिला के वो मारे के मारे जाते हैं वहां पे। तो कीटनाशक के रूप में हम लोग इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात। फिर अगला हम लोग कर लेते हैं क्लीनिंग में। क्लीनिंग, क्लीनिंग मतलब सफाई में, ठीक है। सफाई से चिमनी उमनी में काली काली जम जाती है, छतों में बहुत धूल के कण छपे होते हैं, होते हैं, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, अल्ट्रासोनिक Frequency पे वाइब्रेट करा देते हैं, या उस sound को उस पर प्रक्षेप कर देते हैं, आरोपित कर देते हैं, तो सारा का सारा कण बाहर निकल आता है। क्लियर हो गई इतनी बात। किडनी स्टोन्स पता करने के लिए तो हमने बताया ना सोनोग्राफी में कि किडनी स्टोन हो या फिर बेबी हो या कुछ भी हो, बॉडी का सारा कुछ इसमें पता कर लेते हैं। क्लियर हो गई। चलिए इतनी ही सारी बातें थी। अच्छा हाँ, एक चीज और है, डेप्थ पता करने में। डेप्थ मतलब गहराई नाप मापने के लिए, डेप्थ या गहराई मापने के लिए। अब गहराई मापने की अगर बात करोगे तो आपको याद आ जाएगा तुरंत सोनार। क्या नाम याद आ जाता है? Sonar, S O N A R, sound navigation and ranging. देख लीजिए इसको, sound नेविगेशन एंड रेंजिंग। अच्छा एक चीज ये है कि जितने भी वनडे एग्जाम वाले हैं, जो मतलब UPPSC या स्टेट पीसीएस की तैयारी नहीं कर रहे हैं, वो लोग सीधे सीधे सोनार को इसमें लिख लीजिए। परंतु जो स्टेट पीसीएस हैं, UPPSC वाले हैं, या अगर इसमें लिख भी रहे हैं तो वहां पे एक स्टार लगा दीजिए, दो स्टार लगा दीजिए, दो स्टार अलग लगा के लिख लीजिए कि सोनार का जो वर्किंग जोन होता है काम करने का, वो one kilo hertz, normally one kilo hertz से स्टार्ट हो जाता है। और आपको पता है कि आपको पता है कि वन किलो हर्ट्ज जो है ऑडिबल रेंज में भी आता है। समझ रहे हैं आप बात? कुछ पुराने किस्से कहानी आप सुने होंगे कि जब ये युद्ध करने जाते थे वो लोग, तो क्या करते थे, दूसरे वाले शिप के लोगों को परेशान करने के लिए बहुत ही जबरदस्त Frequency पे ट्यूनिंग कर देते थे, बजा देते थे। उससे क्या होता कि अगले वाले शिप के लोगों के कान बहने लग जाते थे। इसका मतलब क्या था, वो ऑडिबल रेंज था, यानी कान सेंसिटिव है उसके लिए, तो ऑडिबल रेंज में ही वो लोग ये काम कर देते थे। तो हम ये मान लेंगे कि वन किलो हर्ट्ज से लेकर के बीस किलो हर्ट्ज, तीस किलो हर्ट्ज तक इसकी ऑपरेटिंग ऑपरेशन फील्ड होता है। परंतु सामान्य तौर पे क्योंकि एनर्जी ज्यादा किसमें मिलेगी, अल्ट्रासोनिक में मिलेगी, तो एनर्जी हमको ज्यादा चाहिए ना, ताकि जल्दी से जाए जल्दी से वापस आए बिना लॉस के, या आए भी तो हमको कितना भी लॉस जाए हमको काम भर का मात्रा में एनर्जी वापस मिल जाए। तो इसीलिए यहाँ पे हम लोग सोनार यूज कर लेते हैं, सोनार में अल्ट्रासोनिक sound यूज कर लेते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? क्लियर हो गई ना इतनी बात? कोई दिक्कत, कोई डाउट? वाई लिख के टाइप करिए। बड़े शांत लग रहे हैं आप लोग भाई।
एक कॉन्सेप्ट होता है उसको बोलते हैं टेसरिंग। क्या बोलते हैं? टेसरिंग। टेसरिंग का मतलब होता है कि अपने ही ध्वनि से या अपने ही विचारों से वो कंपन उत्पन्न कर देना, वो कंपन उत्पन्न कर देना जो एक विशुद्ध काम करा दे। ठीक है, एक विशुद्ध काम करा दे। मतलब हम मान लो कोई एक काम करना चाहते हैं, चमत्कारी बाबा होते थे पुराने जमाने में, हालांकि ये सिद्धांत ही है, उस तब बाबा लोग प्रूव किए रहे हों पुराने जमाने में, परंतु अभी इसका कोई सिद्धांत या अवधारणा नहीं मिलती है, परंतु ये थ्योरी में प्रूव है। तो बताते हैं कि एक डेफिनेट Frequency पे, यानी हर वस्तु की अपनी Frequency होती है, यानी अपनी एनर्जी होती है, एनर्जी Frequency के फॉर्म में बहती है। ऊर्जा क्या है? स्पंदन के रूप में ही तो बहती है चारों तरफ। हमने अभी वेव में पढ़ा ही, तो ऊर्जा क्या है? वेव यानी स्पंदन के रूप में, बीट्स के रूप में बाहर बाहर बह रही है। क्लियर हुई बात? और हर पदार्थ के पास ऊर्जा होती है, तो हम ऊर्जा से भी वापस पदार्थ बना सकते हैं। आइंस्टीन की थ्योरी है ये इक्वल्स टू एमसी स्क्वायर, तो उसके आधार पर भी हम लोग ये चीज कह सकते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? अभी तक कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं है? कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब लिखते हैं अगला हेडिंग, प्रॉपर्टीज ऑफ sound. क्या लिखते हैं? प्रॉपर्टीज ऑफ sound. यहां से बड़े प्रश्न आते हैं आपके exams में, हालांकि पेचीदे नहीं होते, सीधे सीधे समझ में आ जाते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ sound यानी ध्वनि के गुण, ध्वनि के गुण। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिए आप लोग, कल ही हमने बताया था, इस चीज समझाया था आपको कि ध्वनि कैसा तरंग है, एक यांत्रिक तरंग है। ध्वनि कैसा तरंग है? एक यांत्रिक तरंग है, यानी Mechanical Wave है। Mechanical Wave मतलब इसको मीडियम चाहिए ना, इसको क्या चाहिए? मीडियम चाहिए। और मीडियम चाहिए साथ में चलता कैसे है? Longitudinal Wave में। लॉन्गिट्यूडनल मतलब अनुदैर्ध्य में, अनुदैर्ध्य के रूप में चलता है, अनुदैर्ध्य तरंग की तरह चलता है। दो तरह क्वालिफिकेशन थे, दोनों हमने बता दिया किसमें किसमें पड़ता है। साथ में हमने देखा था अगर इसको माध्यम चाहिए तो बिना माध्यम के चल ही नहीं पाएगा ना। तो पूछते हैं प्रकाश की चाल किस माध्यम में न्यूनतम होती, कहाँ न्यूनतम होती है? ऑप्शन में एक वैक्यूम भी दिया रहेगा। बड़े कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग और तीन चीजें दिए रहेंगे विकल्प, जैसे पानी है, हवा है, हीलियम दे देंगे, ऑस्मियम दे देंगे, बड़ा अजीब सा कंफ्यूजिंग सा नाम दे देंगे, ठीक है। स्पेसशिप भी उसी में डाल देंगे, लेकिन आपको ध्यान रखनी है सबसे न्यूनतम कहाँ होगा भाई? शून्य होगा। सबसे जीरो मिनिमम क्या होगा? जीरो होगा। और जीरो कहाँ होगा? वैक्यूम में, ठीक है। हमने देखा बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह से हमको मिले अलग अलग exams में, तो हमने देखा कि यार ये तो बड़ी विचित्र सी बात है, बच्चे ध्यान ही नहीं दे पाते होंगे। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि वैक्यूम एंड निर्वात में इसकी चाल जीरो हो जाती है और जीरो ही सबसे न्यूनतम होती है। तो अगर वैक्यूम है सीधे सीधे उसे लगाइए कि सबसे मिनिमम इसी में होगा। क्लियर होगी बात? जी बिल्कुल Archana ji, mechanical and longitudinal wave. चलिए हम लोग पढ़ रहे थे प्रॉपर्टीज ऑफ sound. प्रॉपर्टीज में कल से ही वहीं जहां से शुरू खत्म किए थे कैरेक्टरिस्टिक्स को वहीं शुरू करते हैं, ताकि आप लोग के कंफ्यूजन्स भी खत्म होते रहें। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इंटेंसिटी। इंटेंसिटी मतलब तीव्रता, क्लियर हो गई इतनी बात? और दूसरा टॉपिक दोनों साथ में लेके चलेंगे क्योंकि दोनों एक ही जैसा मान-, मालूम पड़ता है। दूसरा होता है लाउडनेस, इसको बोलते हैं प्रबलता या शोर, ठीक है, शोर या प्रबलता इसको बोलते हैं लाउडनेस। अच्छा ध्यान रखिए, जितने भी वनडे वाले पर्सन हैं, जो वनडे वाले एग्जाम वाले हैं, वो इंटेंसिटी को ही लाउडनेस मान लें, पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। अगर आप स्टेट पीसीएस देना चाह रहे हो, अच्छा कॉन्सेप्ट चाहते हो, अच्छी नॉलेज चाहते हो, तो आप दोनों को अलग-अलग पढ़ लो। क्लियर होगी बात? इंटेंसिटी का मतलब होता है ऊर्जा, इंटेंसिटी का मतलब होता है ऊर्जा, और इसकी, इसका मतलब होता है मात्रा। मात्रा मतलब कंटेंट। जैसे आपने टॉर्च जलाया, आपने टॉर्च जलाया तो आप देखो कितना प्रकाश हो रहा है, आपने देखा कि बहुत उजाला हो गया, तो एक हो गया बहुत उजाला हो गया। और एक ने कहा ऊर्जा किसमें ज्यादा है, जैसे कुछ प्रकाश जोन ऐसे होते हैं हमको दिखते नहीं, लेकिन ऊर्जा उसमें ज्यादा होती है, तो आप प्रकाश के आधार पर उसकी ऊर्जा नहीं माप सकते ना। जैसे हमने कहा कि येलो लाइट में हमको बहुत सारा प्रकाश मिल जा रहा है, जैसे हमने कह दिया येलो लाइट में हमको बहुत प्रकाश मिल जा रहा है। फिर हमने कह दिया अल्ट्रा वायलेट रेंज, रेंज में या इंफ्रा रेंज, सॉरी अल्ट्रा के बजाय हम बोल देते हैं सीधे वायलेट रेंज में। वायलेट लाइट में आपको याद होगा कि बहुत कम दिखता है ना, वायलेट में हम लोग को बहुत कम दिखता है, पर उसकी एनर्जी यानी तीव्रता ज्यादा होती है। समझ रहे हैं आप? दिखता कम पर तीव्रता ज्यादा है, दिखता ज्यादा पर तीव्रता इसकी कम है। समझ रहे हैं बात को? सेम ऐसे ही sound में भी सुनाई जो ज्यादा देगा उसकी जरूरी नहीं है कि उसकी तीव्रता भी ज्यादा हो, और सुनाई कौन ज्यादा देगा, जो एम्पलीट्यूड में ज्यादा होगा। तो ये निर्भर करता है आयाम पे, ध्यान रखिएगा इसको, ये होता है आयाम यानी मैक्सिमम विस्थापन जो होता है इसे बोलते हैं आयाम। यहां लिखिए आयाम पर निर्भर होता है, it is dependent on, it depends on amplitude, ठीक है, कितना विस्थापन हो रहा है साम्यावस्था से। और यहां पे निर्भर करता है ऊर्जा पर, किस पे निर्भर करता है, ऊर्जा पर। सॉरी एक बार ऊर्जा लिख चुके हैं। और ऊर्जा निर्भर करती है किस पे, इक्वल्स टू एच न्यू हमने बताया था, न्यू को ही मान लो एफ है, Frequency है तो एफ लिख लो समझने के लिए। तो Frequency यानी आवृत्ति पर, यानी कि सबसे ज्यादा क्या होनी चाहिए, Frequency. तो स्टेट पीसीएस या UPPSC में जब भी पेपर दीजिएगा, अगर आ जाए तीव्रता किस पर निर्भर करती है, आप लिखोगे Frequency पर। लेकिन वनडे या छोटे मोटे या बेकार वाले एग्जाम जो होते हैं ना, जब बेकार सा टीम बिठा देते हैं जिसमें पता लगता है सौ पेपर, पेपर में सौ क्वेश्चन है उसमें बीस तो गलत निकल जाते हैं, बीस बार उसके आंसर कीज वो देते रहते हैं। कारण यही है कि उनको खुद नहीं पता होता, तो उन लोग के लिए कोई अंतर नहीं इसमें। वो जब भी इंटेंसिटी की बात करते हैं तो उसका बात क्या कर रहे होते हैं, लाउडनेस की बात कर रहे होते हैं। इसलिए आप जब सीजीएल के क्लासेस देखोगे, इवन मैं भी जब अगर यूपीएसआई पढ़ाऊंगा तो उसमें दोनों दो अलग टॉपिक नहीं रहेंगे, इंटेंसिटी बताऊंगा, सीधे बताऊंगा कि हाँ एम्पलीट्यूड पे निर्भर करता है, Frequency, Frequency की चर्चा नहीं करूंगा। बात समझ में आ रही है आपको? चलिए, <clears throat> तो हमने बात कर लिया Frequency की यहाँ पे, और यहाँ पे हमने बात कर, कर लिया एम्पलीट्यूड का।
ठीक, और यहां बात कर लिया हमने Frequency का, यानी एच न्यू पर निर्भर करता है। Frequency क्या होती है, पर सेकेंड होती है ना, और एनर्जी क्या होती है, जूल होती है। अगर हम यहाँ पे जूल ले आए और एक सेकेंड ले आए तो सेकेंड से सेकेंड कट जाएगा, खाली जूल बचेगा ना, यानी जूल हमको मिल जाएगा। तो हम देख रहे हैं जो एच है ना, इसकी इकाई पूछता है अक्सर, तो यहां लिख लेते हैं प्लैंक कांस्टेंट। मैक्स प्लैंक एक साइंटिस्ट थे जो आइंस्टीन के समय पे थे, बड़े मतलब धुरंधर व्यक्ति थे। दो तरह के साइंटिस्ट का ग्रुप था, एक ग्रुप ऐसा था जो नया प्रयोग करता था और एक ग्रुप ऐसा था जो फेम नहीं चाहता था कि हम क्या ले आए हैं, वो देख सोचता था कि जो लाया गया है उसमें सच्चाई कितनी है, यानी उन थियरीज पे काम करता था जो पहले से हैं और उसको और बढ़िया बना देता था। उसमें से मैक्स, मैक्स प्लैंक भी एक व्यक्ति थे जिन्होंने प्लैंक कांस्टेंट देकर के ऊर्जा का जो समीकरण आइंस्टीन का था उसको बहुत ज्यादा सरल किया। तो मैक्स, मैक्स प्लैंक की कांस्टेंट जो होती है उसकी वैल्यू जो होती है 6.626 या कहीं कहीं 7 भी दिया रहता है, और भी बहुत सारा होता है लेकिन इतना ही मानते हैं, into ten to the power minus thirty four joule second. अच्छा, पूछता है कि इकाई क्या होगी तो आप सीधे बोलोगे जूल सेकेंड। वैल्यूज अक्सर इंजीनियरिंग से संबंधित एग्जाम होते हैं छोटे मोटे, तो उसमें दे देता है, हालांकि आप लोग के एग्जाम में जो भी आता है वो पूछता है उसकी इकाई क्या है, जूल सेकेंड। या फिर अगर इसी को जूल को बदलोगे और इसको बदलोगे तो आपको मिल जाएगा केजी मीटर स्क्वायर पर सेकेंड मिल जाएगा, ठीक है। वैसे जूल सेकेंड ही ऑप्शन में आपको मिलेगा, अगर नहीं मिलता है इस तरह का ऑप्शन रहता है, मतलब एसआई यूनिट में ऑप्शन रहता है, तो आप इसको लगा दोगे। क्लियर हो गई थी बात? अगर कोई चीज नहीं समझ में आ रही है तो बताइए। सचिन जी बता रहे हैं सर Physics से UPPSC कितने नंबर का होता है? देखिए आपको बता दूं, पहले exams में UPPSC के exams में बहुत सारे क्वेश्चन आते थे Physics रिलेटेड। हालांकि UPPSC का मेरा मतलब आईएएस का नहीं है, UPPSC का मतलब UPPSC जितने भी एग्जाम संपन्न कराए, समझ रहे हैं आप बात को, तो जितने भी एग्जाम संपन्न कराए उसमें साइंस का थोड़ा वेटेज रहता है, परंतु अब आईएएस में प्रीलिम्स में थोड़े दो चार क्वेश्चन कभी कभी मिल भी जाते हैं, पर बहुत कम वेटेज रह गया है, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप साइंस नहीं पढ़ेंगे तो आप UPPSC नहीं क्वालिफाई करेंगे, हो सकता है आप UPPSC क्वालिफाई कर जाएं, लेकिन स्टेट पीसीएस में अभी भी वेटेज साइंस का काफी हद तक बना हुआ है। और UPPSC भले ही दिखा रही हो कि वो क्वेश्चन नहीं दे रही है, लेकिन अगर आप गौर, गौर से देखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे मिल जाते हैं जो साइंस से कहीं ना कहीं रिलेटेड होते हैं, ठीक है। जैसे ज्योग्राफी में उठा के कुछ क्वेश्चन साइंस वाले डाल देगा, आपको लगेगा ज्योग्राफी से बाहर हो जा रहा है तो, पर रहेगा साइंस का क्वेश्चन, ठीक है। इसे केपलर में थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल चीज पूछ लेगा, तो कहीं ना कहीं वो साइंस से जुड़े हैं पर किसी न किसी सब्जेक्ट में जाकर के पूछ रहे हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट वाले सब्जेक्ट में यानी पर्यावरण में वो जाके शोर के बारे में पूछते हैं, लाउडनेस के बारे में पूछते हैं, इंटेंसिटी के बारे में पूछते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? अच्छा, अब इसके बाद में आता है कि शोर को मापते किसमें है? मापते हैं इसको बेल में, बेल में मापते हैं, और एक बटा दसवां भाग, यानी जब भी एक बटा दस किसी का करते हैं उसको बोलते हैं डेसी, तो डेसी बेल में मापते हैं, D E C I B E L, decibel में मापते हैं।
शोर को किसमें मापते हैं? डेसिबल में मापते हैं। अच्छा, तीव्रता किसमें मापेंगे? तीव्रता हमने बताया ना, जूल में मापेंगे, भाई ऊर्जा है तो जूल में मापेंगे। परंतु यहीं फिर से ध्यान रखिए, जब भी तीव्रता की बात हो रही है तो वनडे exams के लिए मैं क्या बोल रहा हूं, लाउडनेस, यानी जो वनडे exams वाले हैं इस चीज को भूल जाएं, इस पूरे चीज को भूल जाएं, वो जान लें कि इसी की बात यहां हो रही है, समझ रहे हैं। लेकिन स्टेट पीसीएस वाले दोनों चीजों को अलग अलग पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। हालांकि मैं खुद कंफ्यूज कर रहा हूं, मुझे भी लग रहा है मुझे पढ़ाना नहीं चाहिए था, ये टॉपिक छोड़ ही देना चाहिए था। खैर कोई बात नहीं। सर Physics का UPPSC ठीक है, सर ज्योग्राफी का क्लास होगा अभी, सर UPPSC से ही तो आईएएस बनते हैं, बिल्कुल बनते हैं, UPPSC बहुत सारे exams कराता है भाई। खैर ज्योग्राफी की अगर बात करें तो ज्योग्राफी का हमें अभी आइडिया नहीं है, अभी इस समय ईशान सर भी यहाँ पे नहीं है, हो सकता है थोड़ी देर में आ जाए तो आपको हम अपडेट कर देंगे जैसे हमें पता चलता है। क्लियर? तो हम लोग बात कर रहे थे डेसिबल की। <clears throat> यहां संबंधित बड़े प्रश्न हैं एग्जाम में आए हुए, तो भी नोट कर लीजिए फटाफट। एक चीज होता है लाउडनेस जो होती है ना, यानी जो इंटेंस, इसको जो इसकी शोर शोरगुल होती है उसको मेजर कैसे करते हैं? मेजर करते हैं लॉगरिथमिक स्केल पे, और जो भी लेवल होता है, और यहां बोलते हैं क्यू अपॉन क्यू नॉट, ठीक है, ये लॉग बेस टेन होता है। तो इस तरह से कुछ मेजर करते हैं। इंजीनियरिंग में बड़ा अच्छा सा इसका फॉर्मूला है, साथ साथ में इसकी वैल्यूज बदलते रहते हैं, ठीक है। परंतु आप लोग को क्या नोट करना है इसमें, सबसे पहला आगे, आगे वाला पहला नोट कर लीजिए। जैसे लोग कहते हैं ना शोर हो रहा है, शोर हो रहा कैसे? अगर दो लोग समान डेसिबल में बोले, यानी समान शोर पैदा कर रहे हो, यानी एक व्यक्ति है वो भी पचास बोल रहा है और एक और व्यक्ति है वो भी पचास बोल रहा है, तो ये बताइए कि अब दो व्यक्ति जब पचास पचास बोल रहे हैं अब शोर कितना हो जाएगा? यानी एक माइक जितना भी आवाज दे रहा था, शोर कर रहा था, अगर उतने ही शोर वाले दो माइक लगा दिए जाएं तो क्या होगा? क्या शोर डबल हो जाएगा? शोर डबल नहीं होता, केवल केवल क्या हो जाता है, प्लस थ्री डेसिबल हो जाता है। प्लस थ्री डेसिबल का मतलब क्या हो जाएगा? अब फिफ्टी थ्री डेसिबल हो जाएगा। कितना हो जाएगा? फिफ्टी थ्री डेसिबल हो जाएगा। यानी दो पचास डेसिबल की अगर हो तो फिफ्टी थ्री डेसिबल हो जाएगा। क्लियर है इतनी बात? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा टिपिकल है, तो इसको रट लीजिए, यूनिक है, आप लोग हमेशा सौ करके आएंगे, हमें भरोसा है। तो आप सौ ना करिएगा, तिरपन करिएगा, नहीं अगर दो समान सोर्स हैं तो प्लस थ्री हो जाता है, मतलब केवल तीन बढ़ता है, तीन डेसिबल बढ़ता है। चलिए ये बात आप लोग को समझ में आ गई, प्लैंक कांस्टेंट की बात, एनर्जी की बात, Frequency की बात। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा इसी शोर को और थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया है कि इस तीव्रता स्तर का या इस ध्वनि स्तर का sound जो है मानव के लिए बहुत अच्छा है। तो जो डब्ल्यू एच ओ ने हम लोग का निर्धारित मानक बताया है, अच्छा वाला मानक जो बताया है, वो बताया है 45 डेसिबल का, यानी कि 45 डेसिबल हमारे हम लोग के लिए परफेक्ट sound है।
इसके बाद उन्होंने बताया कि कितने तक हम लोग सुन सकते हैं, तो उन लोगों ने, उन्होंने बताया है कि 90 तक हम लोग मतलब बर्दाश्त नहीं कर पाते, 90 मतलब हम लोग बताता है वो कि लगभग, अ, 60 तक, 60 डेसिबल तक हम लोग बर्दाश्त कर लेते हैं, यानी 45 टू 60 तक हम लोग के लिए कोई दिक्कत नहीं होती है। 45 सबसे अच्छा होता है, सिक्सटी, 60 तक यानी लड़ाई वड़ाई करने लगे 60 तक हम लोग पहुंच जाते हैं, पर 90 पे हमें चिढ़न होने लगती है, यानी स्ट्रेस आ जाता है, यानी स्ट्रेस आ जाएगा, तनाव आ जाएगा। और जैसे ही 90 से क्रॉस होता है, यानी अगर 100 डेसिबल पे हो कोई ध्वनि और अगर वो करीब मिनट्स में रह जाए, मिनट्स मतलब समझ रहे हैं, एक मिनट से ज्यादा, ठीक है, लंबे समय तक रह जाए, तो व्यक्ति या तो पागल हो जाता है, मतलब क्रेजीनेस आ जाती है, क्रेजीनेस आ जाता है, और पर्दे फटने की संभावनाएं रहती हैं। क्लियर। लेकिन यही उच्चतम ध्वनि लेवल नहीं है अपने इन्वायरमेंट में, अभी इससे ज्यादा ज्यादा है, यानी जैसे ट्रेन का हॉर्न, ठीक है, ट्रेन का हॉर्न, ठीक, उसके बाद में 150 जैसे जेट्स, इसीलिए जेट्स वगैरह की अब जो ऊंचाई है वो बढ़ा दी गई, ठीक है, कि इससे नीचे अब नहीं उड़ेंगे, उनकी ऊंचाई निर्धारित कर दी गई, पहले बहुत नीचे तक आ जाते थे। तो जेट्स जो होते हैं 150 तक दे दे रहे हैं, ट्रेन का हॉर्न जो है 110 तक दे दे रहा है, ठीक है। तो ये सारे भी हम लोग के खतरनाक होते हैं, लेकिन इनका ड्यूरेशन, इनका ड्यूरेशन कम किया जाता है, इनका ड्यूरेशन कम किया जाता है, यानी कि जब भी ध्वनि ज़्यादा तेज होगी तो उसको जल्दी जल्दी निपटा दो। यानी ट्रेन का हॉर्न एक लंबा हॉर्न नहीं होना चाहिए, आप करोगे तो एक सेकेंड दो सेकेंड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं कि मिनट तक बजाते रह गए आप। उसमें क्या होगा, ट्रेन में लोग ट्रेन में चढ़ने के बजाय वहीं पे पटरी पे कूदने लग जाएंगे, कहेंगे बस अब हो गई जिंदगी मेरी पूरी। क्लियर हो गई इतनी बात? शोर मतलब जिसे समझ ना पाए, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, और क्लियर करते हैं अभी। तो 45 डेसिबल, अच्छा बोलते हैं आम बातचीत की भाषा का स्तर कितना होगा, तो 45 से लगभग हम मान लेते हैं 50 तक मान लो, आम बातचीत 40 कर लो इसको, 40 से 50 के बीच में लगभग रहता है। अच्छा कोई भी इसकी नियत वैल्यू नहीं है कि इतनी ही वैल्यू होती है, ठीक है, जैसे 45 ये नियत है, डब्ल्यू एच बनाया, बाकी सारी नियत वैल्यूज नहीं है, लगभग लगभग उसके आसपास, यानी ऑप्शन में अगर आपको मिलेगा तो आप मार सकते हो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, ठीक है, क्योंकि आपको एक्यूरेट ऑप्शन भी नहीं मिलेगा। फिर एक आता है कि पेड़ पत्ती, पेड़ पौधे, पेड़ पौधे या शांत जीवन। भाई देखो शून्य शांत जो होगा ना वो भी हम लोग को परेशान कर देगा, यानी जो एब्सोल्यूट साइलेंस होगा, होगा उसमें भी हम लोग परेशान हो जाएंगे, यानी एक स्पंदन का लेवल, यानी एक बीट कुछ हद तक होना चाहिए। तो कितना होना चाहिए हम लोग के पास स्पंदन? लगभग 20 डेसिबल का। तो पेड़ पौधों के पत्तियों की सरसराहट, हवा का चलना, इन सब की वजह से हम लोग के पास लगभग 20 डेसिबल तक रहता है। हम लोग इसे ही मानते हैं कि शांत है, इसी को हम एब्सोल्यूट मानते हैं, ठीक है। तो जब भी हम लोग कंपेयर करते हैं, बताया ना हमने फॉर्मूला है क्यू नॉट अपॉन क्यू, तो ये क्यू नॉट की वैल्यू हम लोग डी ट्वेंटी डेसिबल लगभग रख के चलते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात, समझ में आ रही है? ये वाई लिख के टाइप करिए।
अच्छा, जब कभी भी हमको कोई बात करनी हो तो जब तक वो बात हमारे लिए, तब तक वो हमारे लिए एक नॉर्मल सी आवाज है, जब तक वो बात हमारे लिए ही हो, हम, हमें जरूरी हो, ठीक है। और जब वही बात हमारे जरूरत की ना हो, फालतू में कोई बोल रहा है, फालतू में हमको कोई इससे मतलब नहीं, हम कुछ और बात कर रहे हैं, कोई और कुछ बात कर रहा है, तो ऐसे में वो बातें जिसका हमसे कोई लेना देना नहीं है, हम नहीं चाहते वो हो, यानी अनवांटेड हो, वो अनैच्छिक हो, तो उस सबको हम लोग बोलते हैं शोर। तो चाहत और त्याग, ठीक है, त्याग और चाहत के बीच का रिलेशनशिप है। जो हमें चाहिए वो हमारी आवाज है, नॉर्मल आवाज हो गई, और जो हमें नहीं चाहिए, अनैच्छिक है, वो सारे क्या हो गए, शोर हो गए। क्लियर हो गई इतनी बात? वाई लिख के टाइप करिए। कोई और भी क्वेश्चन हो तो वो भी बताइए आप लोगों को, अगर नहीं समझ में आया हो, ठीक है। तो ये हम लोगों ने बात कर लिया लाउडनेस के बारे में, हम लोगों ने बात कर लिया पिच के, सॉरी, इंटेंसिटी के बारे में, और हमने ये भी बता दिया कि लाउडनेस और इंटेंसिटी दोनों एक ही मिला लीजिएगा जो छोटे मोटे exams में पेपर दे रहे हों, क्योंकि सीजल विजल के केसेस अगर आप लेक्चर्स वगैरह भी कहीं नेटवर्क पे देखेंगे तो दोनों में कोई भेद नहीं किया गया है, पर आप गूगल करोगे, सर्च करोगे, नेट पे देखोगे तो आपको अंतर मिलेगा, या कोई अच्छे लेक्चर्स देखोगे बहुत अच्छे क्लासेस के। <clears throat> खैर, इसके बाद में हम लोग थोड़े व्यवहारिक चीजें बात करते हैं। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पिच के बारे में। तीसरा क्या है, दो हो गए हैं, ठीक है, लाउडनेस और इंटेंसिटी हो गई है। तीसरा हम लोग बात कर रहे हैं पिच। पिच का मतलब होता है सुर, या इसी को बोलते हैं तारत्व। तारत्व जो होता है ये भी निर्भर करता है आवृत्ति पर, और जितनी ज्यादा आवृत्ति यानी P directly proportional to frequency, ज्यादा Frequency ज्यादा तारत्व, कम Frequency कम तारत्व, ठीक है। Frequency का मतलब होता है बार बार, बहुत जल्दी जल्दी जो चल रहा हो उसको हम बोलेंगे ज्यादा Frequency है, धीरे धीरे बोल रहा हो कम Frequency है। और जितना ही ज्यादा Frequency होगी उतने ही ज्यादा भनभनाहट होगी, समझ रहे हैं, भनभनाहट होगी, हमिंग sound होती है। हमिंग sound कहां से आती है? Frequency. Frequency लाती है हमिंग sound, ठीक है। अब यहीं पे बात आती है कि मच्छर की बात जो हमने कल बताया था आपको कि मॉस्किटो और साथ में एक तरफ शेर दे दिया था लायन, तो इन दोनों में तारत्व पूछा था। अच्छा, मक्खी, मॉस्किटो के जो विंग्स होते हैं बहुत तेज चलते हैं, तो Frequency ज्यादा हो गई। मुंह से थोड़ी बोल रहा होता है, उसके पंख जो आवाज कर रहे होते हैं, जो आवाज आती है। लायन जो होता है दहाड़ कर रहा है, तो इसके दहाड़ की आवृत्ति बहुत कम होती है, ठीक है। तो लायन की आवृत्ति क्योंकि कम है, इसकी आवृत्ति ज्यादा है, तो इसका मतलब ये ज्यादा तारत्व, अधिक पिच। क्लियर हुई बात? मेल्स फीमेल में अभी हमने आपको समझाया कि फीमेल्स में आवृत्ति ज्यादा होती है ना, Frequency ज्यादा होती है क्योंकि उनका वोकल कॉर्ड छोटा होता है। वोकल कॉर्ड छोटा मतलब ज्यादा आवृत्ति, तो ज्यादा आवृत्ति होती फीमेल्स की, तो फीमेल्स ग्रेटर होंगे किससे? मेल्स से। तो फीमेल्स का तारत्व ज्यादा होगा और मेल्स का तारत्व कम होगा।
क्लियर हो गई इतनी बात? कोई डाउट अभी तक? इनका तारत्व अधिक होगा, इनका तारत्व कम होगा। क्लियर हो गई इतनी बात? इनका तारत्व अधिक होने का मतलब Frequency अधिक होगी, इनका तारत्व मतलब Frequency भी कम होगी। क्लियर हो गई? और क्योंकि Frequency कम है तो इसमें आ जाता है भारीपन। कम Frequency मतलब भारीपन। भारीपन को आपको समझा छोटे तौर पे कि जो आलसी होते हैं ना, कहते हैं ये भारी व्यक्ति है, भारी व्यक्ति मतलब वो आलसीपना है, उनको लगता है कितने भारी हम हैं, उनको उठने में चलने में हर चीज में तकलीफ ही रहती है। पर जो एक्टिव लोग होते हैं, जो एक्टिव लोग होते हैं ना, उनको बोलते हैं तेज। तेज मतलब तीक्ष्ण, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि फीमेल्स की आवाज इसलिए तीक्ष्ण होती है, ठीक है, क्योंकि वो लोग एक्टिव होते हैं, उनकी आवाज बहुत ज्यादा एक्टिव होती है, ज्यादा एनर्जी होती है। एक्टिविटी मतलब एनर्जी, एक्टिविटी, इंटेंसिटी को हम लोग एक्टिवमीटर पे ही तो नापते थे, तो तीक्ष्ण, तीक्ष्ण मतलब एक्टिव, एक्टिविटी, ठीक है, मोर एक्टिव। और उनकी भारीपन होगी, भारीपन को हमने बताया आपको ग्रेव कहते हैं, इसी को हमने बताया था श्रिल कहते हैं। ऐसे ही हमने बताया था अगर फ्लूट की बात करें तो फ्लूट भी दो तरह के ले लो, फ्लूट भी दो तरह के ले लोगे, एक होगा जो मेल्स की तरह नहीं कि बड़ा होगा, और एक फ्लूट हो गया मान लो छोटा, छोटे साइज का, तो छोटा वाला होगा उसमें सारी ये सब क्वालिटी आ जाएंगी, बड़े वाले में सारी की सारी ये सारी क्वालिटी आ जाएंगी। सर ज्योग्राफी क्लास होगा आज? आज होगा आप लोग का ज्योग्राफी क्लास, तो उसके लिए इतना अभी तक समझ में आ गया कि पिच क्या होता है, तारत्व क्या होता है, कोई प्रॉब्लम अभी तक? आप लोग वाई लिख करके टाइप करिए। चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे गुणता की, बर्निंग फ्लेम। क्या है बर्निंग फ्लेम भाई? Sir you are so good teacher, why don't you join physics वाला? आहा, Physics वाला जो होता है वो आईआईटी के लिए आपको तैयारी कराते हैं, तो आईआईटी की डिफरेंट चीज हो गई और कंपटीशन लेवल डिफरेंट चीज होता है। खैर आप लोग आईआईटीज और नीट वगैरह की चीजें ना पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, नहीं तो आप लोग परेशान हो जाएंगे। आप लोग जो यहाँ पढ़ रहे हैं ना सारा का सारा, वो इंटर में उन सब चीजों का आपको खंडन मिलेगा। खंडन मतलब कि बता, आप लोग को मोटा मोटा व्यवहारिक चीजें पढ़ाई जाती है, मोटी मोटी सामान्य ज्ञान की चीजें पढ़ाई जाती हैं, व्यवहारिक चीजें। और नीट वगैरह में व्यवहारिक नहीं होती हैं, रिसर्च चीजें होती हैं, वहां पे व्यवहारिक तौर से जुड़े हुए चीजें आपको मिलेंगी नहीं, ठीक है, वहां तारत्व तारत्व की बात ही हो सकता ना करे। खैर इसके बाद हम लोग चौथे नंबर पे हम लोग बात करेंगे किसकी, गुणता की। किसकी बात करेंगे? गुणता यानी क्वालिटी। क्वालिटी का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो किसी भी चीज की आवृत्ति सेम हो, दो लोगों की आवृत्ति मान लो सेम हो, ठीक है, उसके बावजूद भी यानी Frequency सेम होने के बावजूद भी, एम्पलीट्यूड सेम होने के बावजूद भी हम लोग दो अलग अलग ध्वनियों को अलग अलग पहचान लेते हैं। समझ रहे हैं बात? जैसे किसी व्यक्ति से अगर आप बचपन में कहीं बात किए होंगे तो जैसे सामने आता है उसकी आवाज सुन करके हम लोग पहचान पाते हैं, तो वो क्या होता है? गुणता। गुणता मतलब quality of sound, quality of sound. और ये बहुत सारे पैमानों पे होता है, मतलब हो सकता है Frequency सेम हो पर हो सकता है ध्वनि का प्रकार अलग हो।
ध्वनि का गुण अलग हो जाए। ध्वनि का गुण मतलब कोई ऐसे से होता है और कोई हो सकता है ऐसे से हो जाए। Frequency वही है, बस एम्पलीट्यूड थोड़ा सा बढ़ाया घट जाए, या दोनों सेम हो उसके बाद डायरेक्शन का डायमेंशन अलग अलग हो जाए। क्लियर हो गई इतनी बात? यानी कि ध्वनि का थोड़ा सा गुण अलग हो जाता है, ग्रेवीनेस या कुछ में हम लोग बहुत सारी क्वालिटीज और भी आ जाती हैं, उनके आधार पर हम लोग जान जाते हैं कि ये ध्वनि अलग अलग लोगों की है। तो आप लोग इसमें लिख लीजिए क्वालिटी में कि दो समान आवृत्ति तथा आयाम वाले व्यक्तियों के बीच में फर्क बताना गुणता के आधार पर ही संभव हो पाता है। ठीक है, दो समान आवृत्ति और समान आयाम वाले व्यक्तियों की आवाज के आवाज में अंतर जिस आधार पर हम करते हैं उसे हम बोलते हैं आवाज की गुणता यानी क्वालिटी। अच्छा, गुणता में कई सारे और पैमाने होते हैं, हालांकि हम लोग उसको अलग अलग लिखेंगे। जैसे एक होता है स्वर, स्वर को बोल देते हैं नोट, और एक होता है टोन। टोन जो होता है ये एकल आवृत्ति होती है, ठीक है, एकल आवृत्ति समझा रहे हैं आपको, मतलब सेम Frequency. और जो स्वर होता है ये मिश्रण होता है, मिक्सचर ऑफ, मतलब दो अलग अलग टाइप के फ्रीक्वेंसीज का हो सकता है, मिक्सचर हो जाए, ठीक है। और एक आता है सतवां बीट, विस्पंद या बीट। इसमें क्या होता है, दो समान यानी सेम Frequency होंगी और एक दूसरे पे सुपरइम्पोज्ड होंगी, यानी अध्यारोपित होती हैं। सुपरइम्पोज्ड मींस अध्यारोपित होती हैं। चलिए हम तीनों को समझाते हैं बढ़िया बढ़िया से। एकल आवृत्ति मतलब सेम Frequency होगी। जैसे मान लीजिए आपने कोई की लिया, मतलब वो पियानो लिया, पियानो पे एक की दबा रहे हो, सेम Frequency, ठीक है, लेकिन लंबे दौर पे चल रही है, सेम Frequency अपना एक सेम Frequency वो दे रहा है, ठीक है। स्वर की अगर बात करें तो एक मिक्सचर है फ्रीक्वेंसीज का, मतलब जैसे माउथ ऑर्गन आप बजाते हो ना, लगातार अलग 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 आवृत्तियां सब में होती हैं, समझ रहे हैं बात को आप। तो क्या होता है कि कभी दो आवृत्ति को आपने मिला करके एक नया स्वर बना दिया, कभी तीन आवृत्ति को मिला करके आपने एक नया स्वर बना दिया। स्वर अलंकार, हालांकि वो तो म्यूजिक की बातें हो गई, पर उसमें हम लोग बात करते हैं स्वर की। मतलब यहाँ पे क्या होगा, मिक्सचर होगा, यानी एक से अधिक फ्रीक्वेंसीज का मिला करके हम एक नया स्वर बना देते हैं, ठीक है। स्वर मतलब नोट बना देते हैं। और एक ही टाइप की जब आवृत्ति सेम Frequency होती है, एक ही बीट हम बार बार बजाते हैं, एक ही वो बताते हैं, तो उसको हम बोलते हैं टोन। और बीट का मतलब होता है सेम Frequency है लेकिन एक दूसरे पे अध्यारोपित है, यानी वही आवाज है। जैसे जैसे मान लीजिए आप भोजपुरी सॉन्ग सुनते हो या पंजाबी सॉन्ग सुनते हो या कुछ थोड़े मिक्स वाले डीजे टाइप के सॉन्ग सुनते हो, तो उसमें आप देखोगे कि वही आवाज को तोड़ तोड़ के हल्का फुल्का आगे पीछे करके डुएट कर देते हैं, समझ रहे हैं। डुएट मतलब हो जाता है एक ही साथ में दो दो आवाज सुनाई दे रही होती है, ठीक है। एडिट करते हैं हल्का सा तो वही आवाज दो दो बार सुनाते हैं, एक ही साथ में चल रही थी दोनों आवाज, तो एक अलग सा बन जाता है, समझ रहे हैं आप। तो उसी को हम लोग बोलते हैं विस्पंद यानी कि बीट।
तो आप लोग को अभी तक इतनी सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अच्छा, वीट में देखिए दो सेम Frequency हैं, अध्यारोपित होकर के कुछ नया दे रही है ना। और आप लोग को याद हो तो लाइट में हमने एक पढ़ाया था आप लोग को व्यतिकरण यानी कि इंटरफेरेंस। क्या पढ़ाया था? इंटरफेरेंस। तो और इंटरफेरेंस का मतलब क्या हो जाता है? व्यतिकरण। व्यतिकरण इसमें भी यही होता था, ठीक है। दो अलग-अलग लाइट होते थे लेकिन दोनों की Frequency सेम होती, मतलब एक ही सोर्स से दो बना करके हम लोग उसका काम कराते थे, तो हमको फ्रिंज गैप मिलती थी ना, फ्रिंज गैप मिलती थी। वैसे इसमें बीट में भी हम लोग को गैप मिलता है। गैप मतलब होता है ध्वनि वही होगी पर लगातार चल रही होगी, लेकिन हम लोग को बीच-बीच में गैप मिल जाता है, बीच-बीच में गैप मिल जाता है। तो वही होता है ना, डार्क एंड व्हाइट फ्रिंजेस का एक पैटर्न मिलता है। खैर उतना ज्यादा मत जाइए, बस इतना नहीं कि बीट क्या होता है तो Frequency के अध्यारोपण से बनता है। कोई भी डाउट हो आप लोग जरूर पूछिए। तो ये सारी थी प्रॉपर्टीज यानी कि ध्वनि के गुण। अच्छा, एक छोटी सी चीज लास्ट टॉपिक हम सोच रहे थे पढ़ाने के लिए, सर कितना टाइम है सर क्या आने में? अच्छा अच्छा, चलिए नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बाकी चीजें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे वेलोसिटी के बारे में, यानी कि sound की जो वेलोसिटी होती है बाकी चीजों पे कैसे निर्भर करती है, प्रेशर पे कैसे निर्भर करेगी, टेम्परेचर पे कैसे निर्भर करेगी, डेंसिटी से क्या फर्क पड़ेगा, टेम्परेचर से क्या फर्क पड़ेगा, ह्यूमिडिटी से क्या फर्क पड़ेगा, समझ रहे हैं बात? तो इतनी सारी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ में हम लोग देखेंगे कि वेलोसिटी से ज्यादा यानी sound की वेलोसिटी से ज्यादा अगर हम लोग मूव करने लगे तो उसको क्या कहा जाएगा, उसकी वेलोसिटी स्टेबलेट हो जाए तो उसका प्रभाव क्या क्या पड़ेगा, क्या टूटेगा, क्या बनेगा। अनुनाद यानी रेजोनेंस क्या होता है, यानी रेजोनेट के बहुत बार हम लोग सुनते हैं रेजोनेंस हो जाता है, रेडियो वगैरह कैसे काम करती है उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर हम लोग प्रघाती तरंग यानी शॉक waves के बारे में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे अनुरणन के बारे में, अनुरणन, ठीक है, अनुरणन यानी रिवर्बरेशन के बारे में, इको के बारे में, ध्वनि के परावर्तन के बारे में, ठीक है। तो बहुत सारे टॉपिक्स में अभी भी हैं जो हम लोग कल डिस्कस करने वाले हैं वेलोसिटी से लेके यहाँ तक के बारे में। और साथ साथ में एक महत्वपूर्ण टॉपिक है डॉपलर, जो कि हम लोगों ने कई बार जिक्र भी किया पढ़ाते दौर में, और लेकिन हम समझ नहीं पाए कहाँ डिस्कस किया जाए। हालाँकि वो यहीं लगभग लगभग सेट हो रहा है वेव में ही, तो वेव का ही टॉपिक है और हम लोग वेलोसिटी के अंतर्गत उसको भी डिस्कस करेंगे कि यानी डॉपलर प्रभाव क्या होता है, उसमें रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट भी थोड़ा सा नजर डाल देंगे। क्लियर हो गई इतनी बात? तो आप लोग को अगर कोई डाउट हो, सर क्या एनटीपीसी के लिए भी यूजफुल है? बिल्कुल बैच यूजफुल है भाई, एनटीपीसी के लिए बहुत बेहतर है। पूछ रहे हैं चाइल्ड और वुमेन में किसकी पिच ज्यादा होती है? तो चाइल्ड की बात करें, अगर वो फीमेल चाइल्ड होगी तो उसकी ज्यादा पिच होगी, और मेल चाइल्ड होगा तो हो सकता है वुमेन से उसकी पिच थोड़ी सी कम हो। और दूसरी बात आपको बता दें कि जो ये वॉइस कॉर्ड दोनों होते हैं ना माउथ में, ये दो वॉइस कॉर्ड होते हैं गले पे, ये दोनों वॉइस कॉर्ड पूरे तरीके से संक्षिप्त रूप से होते हैं, मतलब बचपन में ये यहाँ यहाँ पे बंधे रहते हैं, समझ रहे हैं, यहाँ पे बंधे रहते हैं। और एक मैच्योरिटी लेवल आने के बाद भी कुछ हार्मोनल चेंजेस जब होते हैं धीरे धीरे करके ये टूटना शुरू होते हैं, यानी और इसको फ्री करते हैं, समझ रहे बात? इसीलिए बचपन में जो बच्चे होते हैं उनकी आवाज थोड़ी सी तीक्ष्ण होती है, यानी महिलाओं जैसी होती है, आप भेद नहीं कर पाओगे बच्चा बोल रहा है कि बच्ची बोल रही है, ठीक है, लड़का लड़की में भेद नहीं हो पाता। लेकिन जैसे जैसे उनकी हाइट या एज बढ़ती रहती है, एज बढ़ती रहती है, वैसे वैसे ये दोनों अनलॉक होने लगते हैं।
और जैसे ही ये दोनों अनलॉक हो, जा, हो जाते हैं वैसे ही उनकी आवाज़ में बहुत बेहतरीन तरीके से अंतर हमको देखने को मिल जाता है। ठीक है, कोई भारी दिखेगा, कोई हमको तेज दिखेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। अगर आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम और भी हो तो वो भी हमसे पूछेगा, शेयर करिएगा, और साथ में वीडियो लेक्चर हो जाने के बाद में कमेंट सेक्शन में, यानी इसके होने के बाद में नॉर्मल कमेंट जो है, ऑफलाइन कमेंट है, उस सेक्शन में हमको बताइएगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो, कल के लिए कुछ पूछना हो उसके लिए भी बताइएगा। और तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए XAAM BUDDY। इसके बाद में ज्योग्राफी भी देखिएगा, उसके बाद जाइएगा। आपका दिन अच्छा रहे, मुस्कुराते रहे। Okay, bye bye, all the best.